बढ़ते अगली खबर की ओर जहां खबर अंबेटकर नगर से हैं प्रजेश पाठक का आगमन होगा इसके साथ ही फूला देवी चंद्रधर पीजी कॉलेज चंदो का भीटी में भी पहुचेंगे डिप्टी सीम पीजी कॉलेज में बने नम निर्मिट भवन का डिप्टी सीम करेंगे घाटन आपको बता दे 11 बजे बस्ती के लिए भी प्रस्तान करेंगे डिप्टी सीम ये डिप्टी सीम का पूरा कारक्यम है आपको बता दे कि अंबेटकर दोरे पर हैं डिप्टी सीम विजेश पाठक जिनका ये पूरे दिन का कारक्यम है बतादे कि सबसे पहले सुबह 10 बजे बिजेश पाठक का आगमन होगा जिसके बाद फूला देवी चंदरत पीजी कॉलेज चंदो का भीटी में आएंगे डिप्टी सीयम करेंगे उद्खाटर सुबह 10 बजे बिजेश पाठक का आगमन होगा जिसके बाद ये उनका आज बुरा कारकम है जहाँवे फूला देवी चंदर पीजी कॉलेज चंदो का भीटी में पहुचेंगे इसके साथ ही पीजी कॉलेज में बने नम निर्मित भवन का भी करेंगे उद्खाटर अब को दादे इसके बाद 11 बजे बस्ती के लिए प्रस्थान करेंगे डिप्टी सीम बिजेश पाठक अब को दादे कि आज अमबेटकर दोरे पर हैं डिप्टी सीम बिजेश पाठक जहाँवे ये उनका आज पूरा दिन भरका कारकम है इस पर हमार साथ जोड़ है समवादाता सेद शबी अबास सभी ये जो मामला सामने आ रहा है जो बात बोली जारी है कि आज सिप्टी सीम का दोरा है अमबेटकर दोरा है जहां पर वे पहुचेंगे और ये उनका पूरे दिन भर का कारकम है इसको लेके क्या जानकारी है आपके पास आपको बताना चाहेंगे कि आज जो है डिप्टी सीम बिर्जेश पाठक का दोरा है एक दिवस्य दोरा है और तस बज़े आएंगे यहां अमबेटकर नगर उसके बाद कर फूला देवी चंद पीजी का पीजी का पीजी का जो है नए भावन का घाटन करेंगे उसके बाद क्यारा बजे डिप्टी सीम जो है बस्ती के लिए रवाना हो जाएंगे जी तो आज जो यह डिप्टी सीम आज अमबेटकर नगर पहुंच रहे हैं जिसको लेकर उनका यह पूरे दिन भर का कारक्यम है उनका लंबा चोड़ा दौरा है तो क्या मतलब आज इसको लेकर किस कि तैयारिया की गई है मतलав सुरक्षा विवस्ता को लेकर किस प्रकार की तीयरिया की गई हैं बीजेपी के नेता हैं ने को देखते हुए पूरी कर ले गई है और लोगों में खुती का माहौल भी है कि जो है आज एक पीजी कालेज का जो है उद्गाटन भी करेंगे तो कहीं कहीं जो है यह अपने आप में अच्छी बात है जी जानकारी देने के लिए धन्यवाश अभी तो आपको पता दे कि आज डिपी सीम रिज सुबह 10 बजे बिजेश पाठक का होगा आगमन